Maruti Suzuki ने लॉन्च कर दी है नई Swift. ये बेहद पॉपुलर हैचबैक अब अपने फोर्थ जनरेशन में आ चुकी है। कीमतें शुरू होती हैं 6.49 लाख से और जाती हैं 9.64 लाख एक्स शोरूम तक। चलिए ले चलती हूँ, आपको दिखाती हूँ इसका एक क्विक वॉक अराउंड। Swift का फ्रंट फेस काफ़ी बदल गया है। पहले तो ग्रिल अब थोड़ा नीचे बैठता है, ग्लॉस ब्लैक ग्रिल है, क्लैम शेल बोनट आपको मिल जाता है। यहाँ पर हेडलैम्प यूनिट जो है वो पूरी बिल्कुल नई है, LED headlamps मिल रहे हैं और यहाँ पर बूमरैंग शेप के DRLs दिखाई देंगे आपको और नीचे दिखाई देगा फॉग लैम्प। साइड प्रोफाइल में प्रोमिनेंट है ये शोल्डर लाइन जो कि एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाती है और साथ ही अलॉयज़ का भी नया डिज़ाइन है। प्रिसिशन कट अलॉयज़ देखने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। यहाँ पर आप नोटिस करिए डुअल कलर आपको मिल रहा है। Swift पे पहले भी डुअल कलर आता था, लेकिन अभी दो कलर्स जो हैं वो ऐड किए गए हैं, ऑरेंज कलर और ब्लू कलर ऐड हुआ है और अब कुल 9 कलर्स में आपको Swift मिलेगी। एक इम्पॉर्टेंट बदलाव जो आया है वो ये कि पहले डोर हैंडल जो होता था सेकंड रो का वो होता था यहाँ ऊपर सी पिलर पर, लेकिन अब वो डोर में नीचे दे दिया गया है, जो कि मुझे लगता है ज़्यादा कन्वीनियंट जगह है डोर हैंडल के लिए। अब चलिए दिखाती हूँ आपको इसका रियर, जहाँ पर अब आपको ये LED tail lamps मिल रहे हैं, देखने में काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। ओवरऑल लुक जो है वो काफ़ी कुछ Swift की जो कैरेक्टरिस्टिक्स से हम Swift को एसोसिएट करते आए हैं वैसा ही है, लेकिन अब आपको इसमें नया इंजन मिल रहा है, 1.2 लीटर Z series का इंजन, जो कि पहले के मुकाबले थोड़ी कम पावर बनाता है, लेकिन कंपनी का कहना है कि पेपी ड्राइव देता है। अब वो तो ड्राइव करके आपको बताऊंगी, लेकिन पहले ले चलती हूँ गाड़ी के अंदर। सेकेंड रो के हिसाब से यहाँ पर स्पेस अच्छा मिल जाता है, लेग रूम बढ़िया है और पैर रखने के लिए, पैर फैलाने के लिए अच्छी जगह मिल जाती है। यहाँ पर आपको AC vent मिल जाएगा और साथ ही 3 3 पॉइंट सीट बेल्ट मिल रही है तीनों ही पैसेंजर्स के लिए, लेकिन यहाँ पर सेंटर पैसेंजर के लिए हेडरेस्ट मिसिंग है, इमूवेबल हेडरेस्ट भी नहीं है और साथ ही यहाँ पर आर्म रेस्ट कप होल्डर के साथ नहीं दिया गया है। बट अदरवाइज स्पेस ठीक है, हेडरूम भी बढ़िया है, तो कंफर्टेबली बैठा जा सकता है और Swift इसी सेकेंड रो में ठीक ठाक बेहतर कंफर्ट देने के लिए जानी जाती थी, लेकिन बड़े चेंजेस आए हैं फ्रंट में। So let me take you there. Interiors में सबसे पहले आपको नजर आएगा ये 9 इंच की फ्लोटिंग टाइप इंफोटेनमेंट स्क्रीन। इसमें आपको कनेक्टेड कार टेक मिल रहा है, एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो मिल रहा है। करीब करीब 40 फीचर्स हैं जो आपको कनेक्टेड कार टेक में मिलेंगे, जो कि सुजुकी कनेक्टेड कार टेक है। इसके साथ ही यहाँ पर वायरलेस चार्जर मिल रहा है।
इसके साथ ही इसमें है फुल्ली ऑटोमेटिक AC।
यहाँ पर जो सामने ड्राइवर डिस्प्ले है ये अभी भी पार्ट डिजिटल है, बट पहले से इम्प्रूव्ड है और यहाँ पर अब आपको कलर डिस्प्ले भी दिखाई देगा। इसके साथ साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं जो स्टीयरिंग है इस पर स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल है। यहाँ पर थोड़ा सा पियानो ब्लैक का इस्तेमाल किया गया है। पियानो ब्लैक आपको यहाँ पर सेंटर कंसोल में भी दिखाई देगा। और लुक्स की बात करूँ तो यहाँ पर जो हार्ड प्लास्टिक लगा हुआ है और यहाँ पर थोड़ा सा टेक्सचर देकर एक थोड़ा लुक बदलने की कोशिश है। यहाँ पर ये थोड़ा सा मेटलिक लुकिंग इंसर्ट है तो प्लास्टिक, लेकिन मेटलिक लुक दिया गया है उसको। साथ ही ये सीट्स आप देख सकते हैं, यहाँ पर ऑल ब्लैक इंटीरियर्स आपको मिल रहे हैं। सीट्स कंफर्टेबल हैं, लेकिन थोड़ा बेहतर फैब्रिक होता तो मुझे ज़्यादा पसंद आता, बट प्रॉपर रिव्यू लेकर आऊँगी आपके लिए और फिर बताऊंगी। लेकिन फिलहाल यहाँ पर ये बता दूं कि इसमें आपको 1.2 लीटर Z series engine मिलता है, जहाँ पर पहले से बेहतर फ्यूल एफिशिएंसी है, लेकिन पावर फिगर पहले के मुकाबले कम हो गई है। 81 HP की पावर आपको मिल रही है, 111.7 Nm का टॉर्क मिल रहा है, जो कि पहले से थोड़ा कम है, लेकिन सेफ्टी फीचर्स बढ़ गए हैं। 6 एयरबैग्स आपको मिलते हैं, ESC, hill hold assist जैसे फीचर्स मिल रहे हैं। इसके साथ ही मारुति ने हमें बताया है कि उन्होंने हाई स्ट्रेंथ स्टील का भी इस्तेमाल किया है इस गाड़ी में। आपको कैसी लगी Maruti Swift? लगता है ये अब एक अट्रैक्टिव प्रपोजिशन है? आपको लगता है सेफ्टी स्टैंडर्ड्स इस तरह से बढ़ा दिए गए हैं कि आपको Swift पसंद आएगी? हमें कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइए।